नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आज हम रेलगाड़ी वाला क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। इसलिए इस रेलगाड़ी वाले क्वेश्चन को समझने के लिए जी जान लगा देनी है। आइए मैं क्वेश्चन समझाने का प्रयास करता हूं, आप समझने का प्रयास करना। चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को भी दबा लीजिएगा, जिससे कि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। तो आइए, एक्सरसाइज 4.1 का चौथा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को मैंने अलग वीडियो में लिया है। इसका कारण क्या है कि बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, मैं बढ़िया तरीके से इस क्वेश्चन को आपको समझाना चाहता हूं, समझिएगा। एक रेलगाड़ी 480 किलोमीटर की दूरी समान चाल से तय करती है। इस लाइन का मतलब क्या, पहले क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन समझोगे तब जाके आगे कर पाओगे। रेलगाड़ी 480 किलोमीटर की दूरी समान चाल से तय करती है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है, देखो मान लो यहां ए बिंदु से यहां बी बिंदु तक टोटल दूरी है, ये है 480 किलोमीटर। रेलगाड़ी क्या करती है, ए बिंदु से लेकर के बी बिंदु तक जाती है तो 480 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। वो एक ही स्पीड से तय करती है, मतलब स्पीड न तो बढ़ती है न घटती है, एक समान चाल से चलती है। समझ में आई बात? आगे देखो, यदि इसकी चाल, किसकी चाल, रेलगाड़ी की चाल 8 किलोमीटर प्रति घंटा कम होती, स्पीड कम होती, कितनी, पहले जितनी थी अब 8 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड कम कर दी जाती, तो वह उसी दूरी को, मतलब 480 किलोमीटर की दूरी को तय करने में 3 घंटे ज्यादा लेती, 3 घंटे अधिक लेती। सुनो, रेलगाड़ी की जो भी स्पीड रही होगी ए बिंदु से बी बिंदु तक जाने में, एक बात तो आप जानते हैं, यदि मैं स्पीड मान लो 60 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड रही, मान लो एक बार के लिए, और 60 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड हो यदि गाड़ी की, तो समय कितना लगेगा, मान लो उसे 8 घंटे लगे। यदि समय निकालेंगे तो आएगा 8 घंटे। अब एक बात बताओ, यदि मैं स्पीड कम कर दूं, पहले 60 थी अब कम कर दूं, कम करूंगा तो टाइम ज्यादा लगेगा कि नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा। वही तो बोला है इसने कि 8 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड कम कर दूंगा तो समय 3 घंटे ज्यादा लगेंगे। समझना बात को। पहले हमें रेलगाड़ी की चाल शुरुआत में क्या थी मान लेनी है। माना रेलगाड़ी की चाल, माना रेलगाड़ी की चाल x kilometre प्रति घंटा है। जब रेलगाड़ी की चाल x kilometre प्रति घंटा है और इस स्पीड से वो 480 किलोमीटर की दूरी तय करती है तो उसे कितना समय लगेगा? हम समय कैलकुलेट कर लेते हैं। समय लगेगा, समय बराबर सूत्र होता है दूरी बट्टा चाल, दूरी बट्टा चाल। दूरी कितनी है? दूरी है 480, चाल कितनी है? चाल है x। बात समझ में आई? अब देखो, अब उसने बोला है कि यदि इसकी चाल 8 किलोमीटर प्रति घंटा कम होती, अब चाल कितनी है x, और कम कर दे तो कितनी हो जाएगी? x से 8 कम कर दो, परिवर्तित चाल, परिवर्तित चाल हो जाएगी x minus आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब कितना समय लगेगा? वापिस समय निकालते, समय लगेगा ज्यादा इस बार। समय बराबर दूरी बटा चाल। दूरी कितनी है? वही 480, चाल कितनी है? X minus आठ। देखिए ये भी घंटे आए हैं, समय निकला है घंटे में, ये भी घंटे हैं। अब मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आप ये बताइए कि इस समय में और इस समय में, इन दोनों टाइम में ज्यादा समय कौन सा है? ऑफ कोर्स आप कहेंगे 480 बट्टा एक्स माइनस आठ घंटे ये ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्पीड कम है और स्पीड कम है तो समय ज्यादा लगेगा। कितना ज्यादा लगेगा? 3 घंटा। सीधी सी बात है, ये ज्यादा है ये कम है, तो ज्यादा में से कम घटाओगे तो हमें मिलना कितना है? 3 ही घंटा मिलना। डिफरेंस तो 3 ही घंटा है ना इनका। तो लिखेंगे 480 बट्टा एक्स माइनस आठ, इस टाइम में से यदि मैं ये टाइम घटा दूं 480 बट्टा एक्स, तो आंसर मुझे मिलना है 3 घंटे। ये बात समझनी जरूरी है। देखो ये x kilometre प्रति घंटा चाल थी तो समय आया ये, अब चाल कम कर दी तो समय ज्यादा लगेगा, ये ज्यादा समय है, ज्यादा में से कम को घटाओगे तो कितना आना है? अगले ने बोला है 3 घंटे का अंतर है उनमें, 3 घंटे ज्यादा लगते हैं स्पीड कम करे तो। अब इसको कैलकुलेट करना है अपने को, इसको सरल करेंगे तो हमें एक द्विघात समीकरण प्राप्त होगा। तो चलिए 480 में कॉमन ले लेता हूं इन दोनों से। 480 जैसे ही मैं इन दोनों से कॉमन लूंगा तो यहां बचेगा 1 अपॉन एक्स माइनस आठ प्लस वन अपॉन, सॉरी यहां आएगा माइनस क्योंकि माइनस था, माइनस वन अपॉन एक्स is equal three. अब देखो थ्री से ये कैंसिल हो जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस होता है ना, तो आ जाएगा एक सौ साठ। अब देखो एक सौ साठ इंटू एलसीएम आएगा x into x minus eight, इन दोनों का एलसीएम, इसकी इससे गुणा, इसकी इससे गुणा, तिरछी गुणा करेंगे, x की वन से गुणा करेंगे आएगा x माइनस वन की गुणा मैं x माइनस आठ से करूंगा तो माइनस का x आएगा और प्लस का हो जाएगा आठ, बराबर में है एक। अब देखो x से x क्या हो गया, कैंसिल, ऊपर आया अपने पास 160 गुणा आठ, यहाँ आठ ही बचा है केवल, अपॉन में देखो x की गुणा मैं अंदर करूंगा तो आएगा x स्क्वायर माइनस का आठ एक्स बराबर में है एक, एक के नीचे एक लगा लो और वज्र गुणा कर दो। जैसे ही मैं ये वज्र गुणा करूंगा तो देखिए एक सौ आठ साठ की मैं आठ से गुणा करूंगा तो क्या आएगा, जीरो को छोड़िए सोलह की आठ से गुणा करिए, आठ से गुणा करने का मतलब होता है क्रमशः तीन बार डबल कर देना, सोलह का डबल बत्तीस, बत्तीस का डबल चौसठ, चौसठ का डबल एक सौ अट्ठाईस, अब जीरो लगा दो बारह सौ अस्सी आएगा। ये लो बारह सौ अस्सी की इनको गुणा करेंगे तो आएगा बारह सौ अस्सी, बारह सौ अस्सी की एक से गुणा करूंगा तो आ जाएगा बारह सौ अस्सी बराबर एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स की एक से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का आठ एक्स। अब बारह सौ अस्सी का पक्षांतरण कर लो तो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स माइनस बारह सौ अस्सी बराबर जीरो, ये अपना द्विघात समीकरण आ जाएगा और हमें द्विघात समीकरण ही बनाना था। इससे आगे वाली एक्सरसाइज में हम इस द्विघात समीकरण को हल करना सीखेंगे। मिलते हैं आगे आने वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इतना सा सपोर्ट करने का आप प्रयास करना। Thank you.